हेलो माई दिया फ्रेंस और प्यारे बच्चों आप सभी का नॉलेज ओरिजिन के यूट्यूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है आप यूप यूप आप डिविग ए रुना लाइफ और आप सभी की हेल्थ और स्टडीज बहुत अच्छी चलिए होगी है जैसा कि आप सभी को पता है हमने इस चैनल पर सैनिक स्कूल, राष्टी मिलेटरी स्कूल और नवदय विद्यालय सम्वीदी के एक सिरीज से शट करी है तो इसी सीरीज को आगे लिए आते हुए आज हम करेंगे स्क्वार रूट और क्यूल रूट के कुछ प्रैक्टिस कोशियोंस। यर्च का पाट नमबर टू है आपने प्रिविएस पाट में प्रैक्टिस कोशियोंस को देखा होगा और बेशीक्स सम्जेएंगे तो हमने chapter number 1 number system, chapter number 2 HCF and LCM cover कर चुके हैं with practice questions और ये chapter number 3 है जिसमें हमने basic concepts और practice question का part 1 approach कर चुके हैं तो ये practice questions का part number 2 है अगर आप हमारी offline message join कर मचाते हैं तो skin पर दिये गए question को skin पर दिये गए address पर हमें contact कर सकते हैं या फिर दिये गए whatsapp number पर आप हमें message कर सकते हैं अपने name class city और किस exam क्या प्रिप्रेशन करना चाहते हैं हम आपसे contact करने की कोशिज करेंगे तो friends चलिए बिना देरी करेंगे start करते हैं माज का first question जो की है under root 21 plus under root 11 plus under root 25 मैंने आपको इस type कोशिज और डड़ी करा चुके हैं तो as a revision आप इसे solve करने की कुशिज करेंगे पहले आप खुछ से solve करें अगर नहीं आता है तब जाके आप इसका solution देखेंगे ठीक है तो यह है under root 5 देखे सबसे पहले हम क्या करते हैं सबसे अंदर वाले under root को solve करते हैं जो कि है under root 25 तो under root 25 किसका square होता है यानि under root 25 का मतला होता है इसका हमें square root टीकानला है तो आप सबी को पता है 5 का square क्या होता है 25 होता है इसलिए under root 25 की value क्या होगी 5 होगी तो यहाँ पर क्या आ गया 5 आ गया 21 प्लस under root 11 प्लस 5 ठीक है 11 प्लस 5 केतना होता है 60 होता है तो क्या हो जाएगा अंडरूट 21 प्लस अंडरूट 16 अब देखिए अंडरूट ठीक है स्कार रूट ओफ 16 निकाम में है तो आप से भी को पता है स्कार रूट ओफ 16 किता होता है 4 क्यों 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 होता है 16 ठीक है तो अंडरूट 16 की जगा मैं क्या लेकर सकता हूँ, 4 लिख सकता हूँ, तो 21 प्लस 4, ये क्या होता है 21 प्लस 4, ये होता है 25, तो अंडरूट 25, तो अंडरूट 25 means 5, तो हमारा answer क्या है 5 answer, ओके, तो easy one था, तो आप questions की practice करेंगे, और इनको भोलेंगे नहीं, नेक्स है, अंडरूट 1 प्लस, 1 प्लस 25 अपॉन 144 इक्वस टू 1 प्लस X अपॉन 12, ठीक है, ये इसे solve करना है, और हमें variant कालनी है X की, तो सबसे पहले हम यहाँ पा solve करेंगे, आपको पता है कि threshold में क्या होता है, ये 1 है, तो इसके upon में हम क्या मानते हैं, 1 मानते हैं, ठीक है, जिसके upon में, जिसके denominator में कुछ नहीं होता है, हम उसे क्या मानते हैं, 1 मानते हैं, अब 1 और 144 का LCM लेंगे, तो क्या आएगा 144, ठीक है, 1 से 144 को divide करते हैं, यहाँ हो जाएगा, तो ये 144 प्लस 25 जाएगा, ये सब अंडरूट के अंदर है, तब जाके ये कितना होगा, अंडर अंडरूट के अंदर 169 अपान 144 है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, अंडरूट 169 अपान अंडरूट 144, ठीक है, यानि अगर एक fraction है, और वो अंडरूट के अंदर है, अंडरूट का मताब होता है, numerator का भी अंडरूट निकालेंगे, square root और denominator का भी square root निकालेंगे, तो 169 क किसका square होता है, यह होता है 13 का, और 144 किसका square होता है, यह होता है 12 का, तो हमारे इसकी value, जो हमारा left hand side है, उसकी value कितने आए गई है, 13 upon 12, तो 13 upon 12 equals to 1 plus x upon 12, तो इसको जैसे हमने यहाँ पर solve किया था, same, इसको भी solve करेंगे, तो यहाँ पर 12 दिसलिंगे, ठीक है, इसका एगराट एलशेम रहता है, 1 plus x upon 12 का, तो 12 आ गया, तो यहाँ पर 12 दिसलिंगे, plus x, तो 12 plus x upon 12 आ गया है, तो मैं इसको हटा के चले दूंगा, 12 plus x upon 12 आ गया है, अब क्या होगा, देखें, यहाँ भी denominator में 12 है, और यहाँ भी denominator में 12 है, तो यह 12 से 12 cancel हो जाएगा, इस 12 को हम cancel नहीं कर सकते हैं, ठीक है, इस 12 से 12 को cancel नहीं करेगी, क्यों, क्योंकि यहाँ पर क्या है, plus का sign है, अगर plus या minus का sign होता है, तो हम ऐसे divide नहीं कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर, अगर मैं left hand side देखू, यह denominator में 12 है, और यहाँ पर भी 12 cancel होगा, तो इसलिए shortcut में मैंने 12 से 12 को cancel कर दिया है, ओके, तो मेरे पास अब क्या बचा है, 13 equals to 12 plus x, 13 equals to 12 plus x, यह 12 यहाँ प्लस का, यहाँ जागे क्या हो जाएगा, minus का, तो x equals to कितना हो जाएगा, 13 minus 12, यानि 1, तो इसकी value कितनी आ गई है, इसकी value आ गई है, 1, ओके, तो यह था question number 2, ठीक है, तो आप इसे देखेंगे, अगर आपको check करना है, तो आप इसमें x की value भी रख सकते हैं, तो यहाँ पर क्या जाएगा, 1 plus 1 upon 12, तो 13 upon 12 आ जाएगी, इसकी value, right hand की, और left hand की हमें निकाले थी, 13 upon 12, next question है, 18 upon 33 equals to under root 36 upon under root question mark है, ठीक है, यह question mark है, जहाँ पर question mark देता है, आप आप क्या कर सकते हैं, आप इसको x भी माल सकते हैं, आप क्या माल सकते हैं, x भी मालता है, तो हम क्या माल नेंगे, x माल नेंगे, तो under root 36, under root 36 किसका square होता है, यह होता है, 36, 6 का square होता है, तो इसलिए under root 36 की जगा हम क्या लख सकते हैं, 18 upon 33 equals to 6 upon under root x ठीक है तो ये चीज हमें दिख गई है अब हम क्या करेंगे इसको cross multiplication कर देंगे यानि 18 into x equals to 6 into 33 अब ये 18 क्या चले आएगा यहाँ पर चले आएगा तो under root x equals to 6 into 33 upon 18 ठीक है यहाँ multiply है यहाँ जाके divider हो गया तो 6 से 18 किया कितने बाद 3 time कटा है अब 3 से ये कटेगा 3 बंज़ 3 3 बंज़ 3 तो under root x की value कितने आगे है 11 लेकिन हमें किस की value निकालनी है x की value निकालनी है तो under root x की value है 11 तो मुझे x की value निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा दोनों side का क्या करना पड़ेगा square कर देगा यानि under root x की value कितने हो जाएगी 2 upon 11 की value 2 तो दोनों side का हमने क्या कर दिया है square कर दिया है अब क्या होगा जब भी यहां पर आप ध्यान देंगे जब भी क्या होता है under root वाले किसी भी number का suppose under root 2 under root 3 under root 5 under root 6 under root 4 तो 4 के तक है 2 जाता है लेकिन इनका ये perfect square number नहीं है अगर इनका square करता है तो root का sign क्या हो जाता है हड जाता है तो under root x क्या square कर रहे है तो value कितनी आ जाएगी x यानि अगर मैं under root 2 का square करूँगा तो 2 आ जाएगा under root 3 का square करूँगा 3 आ जाएगा under root 5 का square करूँगा 5 आ जाएगा under root 6 का square करूँगा 6 आ जाएगा ठीक है तो x equals to 121 11 का square क्या होता है 121 तो हमें ये निकाला लगा x की value कितनी आएगी यह आएगी 121 ओके तो देखें अब आपके मन में doubt आ रहा हुआ कि under root x की जो square होता है इसकी value x क्यों आती है मैंने आपको बताया था जो भी under root होता है x है मैं इसे x की power 1 upon 2 लिख सकता हूँ लिख सकता हूँ तो मैंने क्या करा x की power 1 upon 2 इस whole के आतर रखा है square कर रखा है अब देखें जब भी यानि कभी भी bracket के भार से और अंदर से power हो तो वो power क्या हो जाती है multiply होती यानि x की power कितना हो जाएगा 1 by 2 into 2 यह हो जाता है ठीक है इस 2 से 2 cancel तो x की power कितने आ गई 1 आ गई x की power कितने आ गई है 1 आ गई है तो x की power 1 का मतलब कितना होता है x है इसलिए under root x का square की value क्या होती है x ओके तो यह था हमारा question आप practice करेंगे और क्या करेंगे इनके अब पहले अपने मतलब करते जाएंगे क्योंकि यह basic type questions है अगर आपका basic मजबूत होगा तभी जाके आप advanced question क्या कर सकते है solve कर सकते है लेकिन कभी भी देखे अगर आपको कितनी भी बड़ी building मनानी हो लेकिन उसका क्या होना चाहिए बुनियाद ठीक है उसकी क्या होनी चाहिए बुनियाद यानि जुसका base होना चाहिए वो बहुत मजबूत होना चाहिए अगर base कमजोर है तो उपर आप building मनाते जाएंगे एक time ऐसा आएगा वो धरासा ही हो जाएगी यानि गिर जाएगे लेकिन अगर आपका base मजबूत है यानि आपकी बुनियादे मुझबूत है तो आप उपर कितनी भी बड़ी building बना सकते है तो इसलिए पहले basics को यानि अपके base को clear मजबूत बनाते होए चले तब जाके हम advance और short trick पर चलेंगे ओके अब हमारे पर next question है अब रूट 4,4,1 अपॉन 3 इंटू अंडरूट 2,2,5 अपॉन 5 इंटू 64 देखिए अंडरूट 64 है एक्चुली में ठीक है यह अंडरूट 64 है question में 64 जा रखा है लेकिन अंडरूट 64 है 256 equals to x ठीक है हमें question mark दे रखा है तो हमने question mark की जाओए क्या माल लिया x माल लिया है तो x माल लेंगे तो अंडरूट 441 देखिए मैं आपको बता रहा है आपको 1 से लेके 25 at least 25 तक तो याद है मेशे यह अगर कर सकते हैं तो 30 तक याद कर लेज़े ठीक है 1 से लेके 30 तक अगर 30 तक याद नहीं हो रहा है तो 1 से लेके 25 तक squares number याद कर लेंगे और cube में 1 से लेके 15 तक cube याद करेंगे तो अंडरूट 41 का कितना होता 441 किसका square होता है 21 का upon 3 into 25 किसका होता है यह 15 का होता है upon 5 into 64 किसका होता है 8 का और 256 यह किसका होता है यह होता है 16 का ठीक है तो 256 किसका square होता है 16 का तो हम cancel out करेंगे देखें 3 से यह करेंगे 7 times 5 से यह जाएगा 3 times और 8 से यह जाएगा 2 times ठीक है तो हम आपास क्या बचा 7 into 3 upon 2 ठीक है तो 21 upon 2 तो कितने बार जाएगा 10.5 times जाएगा option number क्या हो गया c is the right answer ओके तो आप यहाँ पर don't be confused तो हम यहाँ पर इसको इस तरीकी से solve करेंगे तो आपको अगर देखें square square root cube cube root अगर आपको इन questions में base मजूद करना है तो सबसे पहले basic होता है कि आपको square से या दोने चाहिए कि 1 से लेके 30 तक और cubes या दोने चाहिए 15 तक तब जाके आप थोड़ा बहुत क्या करेंगे improve कर पाएंगे इसमें अगर आपको squares याद नहीं है तो आपको हमें साथ दिक्कत ही आने वागी है तो सबसे पहले आपको squares and cubes याद करने हैं हमारे पार next question है which one of the following number is a perfect cube ठीक है perfect cube है हमारे पास 4 नमबर दे रखें 28364049418281331 ठीक है इन नमबर में से हमें perfect cube निकालना है देखें जिसे cubes याद नहीं होंगे वो यहाँ पर बहुत लंबा टाइम जादेगा इसे solve करने में क्यों क्यों क्योंकि पहले उसको इसे देखना पड़ेगा कि यह cube है नहीं है फिर यह देखना पड़ेगा यह देखना पड़ेगा सब को चेक करेगा एक से a b c d करके सबको क्या करना पड़ेगा चेक करना पड़ेगा तब जाके उसे आंसर मिलेगा लेकिन मैंने क्या बताया अगर आपको cube याद है अगर आपको cubes याद है numbers के तो आप इसमें आंख बंद करके सीधे मतलब बिना कुछ सोजी समझें आप टिक लगा देंगे कि हमारा यह सही answer है क्यों है देखें क्या कह रहा है which one is the following number is a perfect cube तो इसमें से कौन सा number perfect cube है यह 1331 क्यों क्यों क्योंकि 11 का cube होता भी है तो 11 का cube होता है मैंना आपसे कहा रखा 1 से लेके 15 ता cube याद करने है 11 का cube होता है 1331 नहीं पता है देखें 11 का square 121 into 11 121 और 121 तो 1331 लेवन का cube होता है 1331 तो इसलिए मैं कहा रहा हूं कि अगर आपको cubes याद होंगे squares याद होंगे तो आप questions को चुटकी बजाते कर देंगे तो आप अपना time क्या करेंगे waste करेंगे ठीक है अब देखें यह कह रहा है how many natural numbers lie between 53 52 का square माइनस 53 का square ठीक है तो इन दोनों के squares के बीच में कितने natural numbers क्या करते हैं रहते हैं देखें आपको क्या करना पड़ेगा देखें इसको solve करने के कही सारी तरीक है ठीक है पहले आपको 53 का square निकालना पड़ेगा 53 का square निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा 53 इंटू 53 ठीक है आप ठीक है तो यह तो कितना आया 9 10 8 2 ठीक है तो 1 2 8 09 आता है ऐसे 52 का square निकालने तो 52 इंटू 52 ठीक है तो आप इसे कैसे solve करेंगे अब क्या करेंगे इन दोनों के बीच में कितने नंबर वो करते हैं तो इसका सबसे से बेसिक पंड है 53 का square माईनoto 52 का square इसमें इन दोनों के बीच में करा है ठीक है इन दोनों के बीच पाहर से माइनस 1 कर रहेंगे आप ठीक है तो 53 का कितना होता है 2 8 0 9 माइनस 2 7 0 4 माइनस 1 तो कितना आएगा 9 में से 4 कि आप 5 5 0 1 माइनस 1 तो 1 0 4 तो 1 0 4 is the right answer कि 52 का square और 53 के square के बीच में कह रहा है ठीक है बीच में कह रहा है तो कितने बीच में आएगे 1 0 4 माइनस 1 क्यों कर आए देखे जब आप इसके square में से इसके square को minus करेंगे ठीक है तो क्या होगा ये square और डी count हो चुका होगा लेकि हमें इन दोनों के exclude करना है या नहीं इन दोनों को गेंथी नहीं करना है इन दोनों के बीच में इसे 5 ठीक है 1 2 3 4 5 6 है ठीक है मैं आपसे कह रहा हूँ 6 1 और 6 के बीच में कितने नेच्छल नंबर्स हैं इन दोनों के बीच में कितने है 1 2 3 4 ये है ना 4 है लेकिन आगर मैं 6 minus 1 करूँगा तो कितना आएगा 5 आएगा क्यों कि जब मैंने 6 में से 1 को minus किया तो मेरे मैंने इस वाले को include कर लिया ठीक है लेकिन मुझे इन दोनों के बीच में बताना है यानि इन दोनों को में count नहीं कर सकता है इसलिए minus 1 किया है ओके तो आप इस चीज का basic ध्यान देंगे तो 105 minus 1 यानि 104 ओके ये था basic method ये क्या था basic method था अब मैं आपको बताते हैं इसका sort method क्या हो सकता है पहले तो मैं आपको बता दूं 52 आप 53 के स्कुरेस निकालने का soft trick क्या होता है देखें अगर कोई भी number है आपके पास 50 क्या असपास है यानि 50 से बड़ा भी हो सकता है 50 से छोड़ा भी हो सकता है 50 से छोड़ा भी हो सकता है तो वहाँ पर आप क्या करेंगे आप वहाँ पर क्या करना है आपको सपोज आपने ले लिए 53 आपको 53 का नम्म लेना है तो 53 क्या है 50 प्लस 3 है यही तो है ना तो आपको क्या करना है 53 50 से कितना बड़ा है 3 बड़ा है तो आपको 25 प्लस 3 कर देना है कितना आया 28 आया और कितना बड़ा है तो 3 के स्कॉयर कितना होता है 3 के स्कॉयर होता है 9 तो मैं इसको गुण जीरो माँ और ग Bakeaway आया ना ऐसे ज्ओकर 52 क्या लिखता हूं मैं 50 50 प्लस 2, तो 52, 50 से कितना बड़ा, दो बड़ा है, इसलिए मैं 25 प्लस 2 कर दूंगा, कितना आएका, 27, और 2 का इस पर कितना होता है, 4, तो इसे 0, 4 ले होगा, तो 27, 0, 4, ठीक है, छोटा में पाल लेते हैं, 46 ले लेते हैं, तो ये 50 से कितना चोटा है, 50-4 है, ऐसे लिखते हैं 46 को, तो मैं इसे क्या करूँगा, 25-4 करूँगा, 25-4, 21, और 4 का कितना होता है, 16, तो 21, 16 आज गया, 46 का स्क्राइब, तो ये क्या है, एक सॉट ट्रेक है, ठीक है, आप चाहें तो, किसका ले सकता है, 41 का ले लेते हैं, चलोगे, क्या ले ले लिए आप, 41 का स्क्राइर, तो 40 वन क्या हूता है मैना स्षिट्टी मैनना Conselli 59-9 और यहांपन नाइन का इसक्रट तो 59 55-9 9 कितना वगा 26 16 तो यहाँ कि इसिटी और नाइन श्क्र पर कितना होता है 82 तो 41 4 16 말고 91 अगर आपको क्यों विद्या आट है आप 41 many of 41 कर सकते तो यह फोटीवन चाज चाज़को 16 तो 1861 यह देखिए तो यह ना तो यह नमबर पचास के आसपास है तो आप ऐसे तरीके से क्लिप्रेट कर सकते हैं इस question को solve करने के बहुत से method है ठीक है तो आप जैसे जैसे आप अपना बेस आखे करते रहेंगे आपको पता चलते रहेगा दालीश नमबर देखिए हमारा next question है दालीश नमबर बाइच एटीवन वी डिवाइडेट तो मेग अपरफेट क्यूब इस यानि 81 को ठीक है किस नमबर से हम डिवाइड करें कि ये एक परफेक्ट क्यूब बन जाए तो इसके लिए देखिए इस टैप की questions आपको देखने को जरू मिलेगे तो इस टैप के questions को solve करने के लिए आप सबसे पहले क्या करेंगे इसका prime factorization method से आप इसके factors निकाल दीजिए ठीक है तो 81 के में अगर factors निकालता हूं तो मैं क्या करूंगा 3 से करूंगा 3 27 तो 3 9 3 3 3 1 तो मुझे क्या निकालना है इसका cube निकालना है ठीक है तो देखिए cube निकालना अगर perfect cube होगा तो cube आएगा तो 3 into 3 into 3 into 3 तो मुझे से क्या करा है जो मैंने इसके factors निकाला है 3 3 3 3 ठीक है तो अगर मैं किस number से इसे divide करूं कि यह क्या हो जाए perfect cube बन जाए तो देखिए cube root निकालने के लिए क्या करते है तीन तीन के ps बनाते है मैं आपको बता रखा है तो एक ps यह बन गया अब मेरे पा है 81 ठीक है 81 यानि जो 3 into 3 into 3 into 3 था इसके factors थे इसको मैं 3 से divide करता हूं तो इस 3 से एक 3 दिवैड हो जाएगा तो यह कितना बन जाएगा 3 3 3 यह क्या होता है 27 और 27 किसका cube होता है 3 का ठीक है तो perfect cube बनाने के लिए मुझे 81 को 3 से divide करना पड़ेगा अगर मुझे कहता कि किस नंबर से multiply करना है कि यह perfect cube बन जाए तो देखिए यहां पर क्या है factor 3 into 3 into 3 into 3 3 है ठीक है एक pair यह बन गया आप मुझे perfect cube बनाने के लिए क्या हो चाहिए इस 3 के साथ भी pair चाहिए एक 3 यहां पर चाहिए और एक 3 यहां पर जब यह 3 और यह 3 होंगे तो भी तो पेर बनाएंगे 3 का बनाएंगे ना जोड़ा तो 3 into 3 कितना होगा 9 तो यानि मुझे इस की जोड़े बनाने हो कौन-कौन से number extra है और multiply करते वक्त देहना पड़ेगा जिनका pair नहीं बनना है उनके pair बनाने के लिए कितने numbers और चाहिए ठीक है तो यह क्या है basic है नेक्स्ट है 2005 का square minus 195 का square तो इसकी value क्या होगे देखिए इस टैक्नी questions में आप क्या करेंगे पहले इसका square निकालेंगे फिर इसका square निकालेंगे तब जाके फिर इसके square में से इसको minus करेंगे तो जाके answer निकालेंगे ठीक है लेकिन आपको क्या करना है आपको दिमाग का यूस्त करना है आपको यहां पर smart बनना पड़ेगा इसके लिए आपको देखिए अभी जब हम algebra वाला part start करेंगे तब आपको मैं एक चीज़ता हूंगा क्या algebraic identities ठीक है a plus b into a minus b ठीक है तो यह इसकी वैज़े होती है अगर मैं इस 2005 को a मालूं और 1995 को b मालूं तो मैं इसको apply कर सकता हूं a square minus b square तो मेरे पास क्या हो जाएगा two zero zero five plus one nine nine five एक नमबर यह हो गया a plus b into a minus b two zero zero five minus one nine nine five तो two zero zero five plus one nine nine five को करके क्या आता है 4000 आता है ठीक है इन दोनों को मैंनस करूंगो तो कितना आएगा इन्टू 10 तो 4000 इन्टू 10 कितना हो जाएगा 40,000 तो 40,000 इसा option नमबर यह देखे अगर आप square निकालते हैं आपको इतने बाद मैंटिप्लाई करना पर फिर आप माइनस करते हैं तो इतना नमबर प्रोसर हो तो आर आंसर इतना रहता है यह आगर यहाँ पर आप स्मार्ट है तो आपको identities पता है तो आप कैसे करेंगे आप identity follow करतेंगे तो a square minus b square पर राबर क्या होता है a plus b into a minus b इससे पहले वारा जो question आया था जहाँ पर हमने 53 minus 52 का square minus 1 करा था वहाँ पर भी आप यह कर सकते हैं a plus b into a minus b तो a plus b क्या हो जाएगा 53 plus 52 ठीक है और a minus b कितना हो जाएगा 53 53 minus 52 minus 1 ठीक है तो 53 plus 52 एक सो पांच इंटू 1 यानी 101 105 आया माइनस वन यानी 104 अगर आपको identities पता है तो आप easily नहीं क्या कर सकते हैं solve कर सकते हैं तो बस आपको अपने basic परिध्यान अखना है और चीजों को भूलना नहीं है ठीक है अब हमारा next question है which one of the following will have cube root ending with 3 and ending with 3 यानी आपके पास जो number given है 3, 5, 9, 3, 7, 4, 6, 6, 5, 9, 3, 9, 3, 0, 4, 5, 0, 6, 5, 3 ठीक है ये number से हैं ये पूछ रहा है कि किस number के cube root में है cube root का मतलब ये ठीक है cube root की जो unit digit होगी 3 होगी यानी यहाँ पर कुछ भी number होगा ending क्या होगी इसका प्राव दिए 3 होगा तो आगर आपने मेरी previous वीडियो अच्छे से देखी हैं समझी हैं तो मैंने आपको बताया था कि 3, 7, 2, 8 इन numbers को छोड़के बागी सब number का क्या होता है वो ही होता है 3 के cube में क्या होता है 7 से ending होगा 7 का जो cube होगा उसका cube root 3 में end होगा 2 का cube root 8 में end होगा और 8 का cube root 2 में end होगा ठीक है अगर कोई भी नंबर है उसके ending में 3 आ रहा है तो cube root निकाले आप इसे देख सकते हैं ठीक है तो यह tricks होती है जो आपको बताती है कि आप किस cube root का जो unit digit है वो क्या होगा ओके अगर नहीं आया समझ में तो आप प्रिवेस वीडियो देख के आने पहले तब जाके आप अच्छी तोरह समझ में समझेंगे कि मैं आपसे क्या कियाना चाहिए नेक्स क्वेश्चन है अंडरूट 256 प्लस अंडरूट 81 यह है ठीक है तो अंडरूट 81 की value किसकी होती है देखें अंडरूट के अंदर अंडरूट है तो 256 किसका square होता है 16 का तो यह 16 आ गया प्लस 81 किसका square होता है 9 का तो अंडरूट 16 प्लस 9 कितना होता है 25 तो अंडरूट 25 किसका square होता है 5 का तो हमारा option number A is the right answer 5 हमार आज का last question है square of which of the foreign number will have 6 at its unit place 6 है हमारा पास number 8 24 32 45 तो किस number के square का unit place क्या होगा 6 होगा basic सा है मैंने आपको बता रखा है देखें आपको यह आपको unit digit का बताना है ना unit digit क्या होता है तो आपके इन numbers को cancel कर देजिए 8 का क्या होता है 64 64 क्या होता है 16 2 का होता है 4 5 का होता है 25 तो किसका unit digit 6 है आ रहा है किसका आ रहा है 4 वाले का तो कौन सा होगा 24 24 हमारा क्या है राइट आंसर है जिसके square के unit place में क्या होगा 6 होगा यानि 24 तो आई हो आपको ये question समझ में आ गया होगा वह है पहले basic समझे प्रिवेस वीडियो से तब जाके आप practice questions में आईएगा मैंने आपको वहाँ पर detail में बता रखा है कि कैसे आप tricks को apply कर सकते हैं यह था cube root and square root के कुछ most important practice questions जो कि most expected हैं कि आपसे exam में पूछी जाएं इसमें मैंने आपको कई सारे solve tricks भी बता रखी हैं मैंने आपको बता है कि कैसे आप बीना calculation करे हुए आपका base मर्जबूत है आपको cube और square याद है तो आप कैसे solve कर सकते हैं बिना pen pencil उढ़ाये हुए अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो इससे जादा जादा share कीजी अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इससे जादा जादा share कीजी और press the bell icon और इससे subscribe करना ना भूलें इस चैनल को ताकि हमें भी एक motivation मिलता है जब आप subscribe करते हैं वीडियो को like करते हैं और share करते हैं अगर आप हमारे offline pages join करना चाते हैं तो skin पर दिये गए address पर आपको content कर सकते हैं या फिर दिये गए whatsapp number पर आप हमें अपनी information दीजे नेम, class, city और किस exam की आप preparation करना चाते हैं हम आपसे exam related सारे doubts और जो भी information आपको चाहिए वो आपको provide करेंगे तो मिलता है next video में कुछ और basic questions के साथ square and cube root के तो तक तक के लिए जय हैं